वंचित और पिछड़े समाज को सम्मान दिलाने वाले बी आर Ambedkar की कहानी। Hamare Baba Saheb भाग चार। इस जीत से प्रेरित होकर Ambedkar की सामाजिक न्याय और समानता के लिए लड़ने की प्रतिबद्धता मजबूत हो गई। उन्होंने भारतीय समाज में गहरी जड़ें जमा चुकी जाति व्यवस्था को खत्म करने के लिए खुद को समर्पित कर दिया। उनके अथक प्रयासों और अटूट दृढ़ संकल्प के कारण अंततः उन्हें भारतीय संविधान की मसौदा समिति के अध्यक्ष के रूप में महत्वपूर्ण भूमिका मिली। सामाजिक न्याय और समानता के लिए लड़ने की दिशा में Ambedkar की यात्रा उनके विभिन्न व्यावसायिक अनुभवों के साथ शुरू हुई। उन्होंने एक निजी शिक्षक, एक accountant के रूप में काम किया और यहाँ तक कि एक निवेश परामर्श व्यवसाय भी स्थापित किया। हालांकि, उनका व्यवसाय तब विफल हो गया जब उनके ग्राहकों को पता चला कि वह अछूत जाति से हैं, जो भेदभाव और पूर्वाग्रह का सामना कर रहे हैं। इस झटके से विचलित हुए बिना Ambedkar ने शिक्षा जगत में अपना करियर बनाया और Mumbai में Sydenham College of Commerce and Economics में राजनीतिक अर्थव्यवस्था के प्रोफेसर बन गए। 1920 में Ambedkar ने कोल्हापुर के शाहू के सहयोग से साप्ताहिक समाचार पत्र Mooknayak मौन के नेता का प्रकाशन शुरू किया। इस मंच ने उन्हें हाशिए पर मौजूद लोगों की आवाज़ को बुलंद करने और अपने समुदाय के सामने आने वाले अन्यायों पर प्रकाश डालने की अनुमति दी। अपने साथी प्रोफेसरों के विरोध के बावजूद Ambedkar एक शिक्षक के रूप में अपनी भूमिका के प्रति समर्पित थे। उनका शिक्षा की परिवर्तनकारी शक्ति और सामाजिक परिवर्तन लाने की क्षमता में दृढ़ विश्वास था। अपने छात्रों के प्रति उनकी प्रतिबद्धता कक्षा से परे तक बढ़ गई क्योंकि उन्होंने सक्रिय रूप से उनके अधिकारों की वकालत की और भारतीय समाज में असमानता को कायम रखने वाली दमनकारी जाति व्यवस्था के खिलाफ लड़ाई लड़ी। अपने व्याख्यानों और लेखों के माध्यम से Ambedkar ने सामाजिक मानदंडों को चुनौती दी और सभी व्यक्तियों के लिए समान अवसरों का आह्वान किया, चाहे उनकी पृष्ठभूमि कुछ भी हो। सामाजिक न्याय के लिए Ambedkar की वकालत को तब और मान्यता मिली जब उन्हें साउथ बोरो समिति के समक्ष गवाही देने के लिए आमंत्रित किया गया, जो भारत सरकार अधिनियम 1919 को आकार देने के लिए जिम्मेदार थी। इस सुनवाई के दौरान उन्होंने अछूतों और अन्य धार्मिक समुदायों के लिए अलग निर्वाचन क्षेत्र और आरक्षण के लिए पूरे जोश से तर्क दिया। प्रतिनिधित्व और सशक्तिकरण की आवश्यकता पर प्रकाश डालना। Ambedkar की यात्रा में 1926 में एक महत्वपूर्ण मोड़ आया जब उन्होंने तीन गैर ब्राह्मण नेताओं का सफलतापूर्वक बचाव किया जिन्होंने ब्राह्मण समुदाय पर भारत को बर्बाद करने का आरोप लगाया था।
इस ऐतिहासिक मामले ने न केवल गैर ब्राह्मण समुदाय के साथ होने वाले अन्याय को उजागर किया, बल्कि Ambedkar को उनके अधिकारों के लिए एक कुशल और निडर वकील के रूप में स्थापित किया। इस जीत ने उन्हें सुर्खियों में ला दिया, जिससे उन्हें समाज के हाशिए पर मौजूद वर्गों से अपार सम्मान और प्रशंसा मिली। संविधान पर Ambedkar का प्रभाव गहरा था, क्योंकि उन्होंने ये सुनिश्चित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई कि इसमें भेदभाव को खत्म करने और हाशिए पर रहने वाले समुदायों के उत्थान के उद्देश्य से प्रावधान शामिल थे। उनका अटूट दृढ़ संकल्प और दूरदर्शी नेतृत्व अनगिनत पीढ़ियों को प्रेरित करता रहेगा, भारतीय संविधान के जनक और सामाजिक न्याय के कट्टर समर्थक के रूप में उनकी विरासत को मजबूत करेगा। दलितों के उत्थान के लिए Ambedkar के अथक प्रयासों और अटूट समर्पण ने दलित समुदाय और उससे परे अपार सम्मान और प्रशंसा अर्जित की। उनका काम शिक्षा से परे तक फैला, क्योंकि उन्होंने राजनीतिक प्रतिनिधित्व और दलितों के लिए समान अधिकारों के लिए संघर्ष किया। भारतीय संविधान का मसौदा तैयार करने में उनकी महत्वपूर्ण भूमिका ने ये सुनिश्चित किया कि इसमें हाशिए पर रहने वाले समुदायों के अधिकारों और हितों की रक्षा के प्रावधान शामिल हैं, जिससे भारत में सामाजिक न्याय और समानता की खोज पर स्थायी प्रभाव पड़ा। उनका दूरदर्शी नेतृत्व और प्रेरक विरासत भावी पीढ़ियों को उत्पीड़न और भेदभाव के खिलाफ संघर्ष में बने रहने के लिए प्रेरित करती रहेगी। लिखित शब्द की शक्ति को पहचानते हुए Ambedkar ने दलितों के अधिकारों की रक्षा के लिए मूक नायक, बहिष्कृत भारत और समानता जनता जैसी विभिन्न पत्रिकाएं शुरू कीं। इन प्रकाशनों ने उनके लिए अपने विचार व्यक्त करने और दलितों के अधिकारों की वकालत करने के लिए मंच के रूप में काम किया, जिसका उद्देश्य अंततः दमनकारी जाति व्यवस्था को खत्म करना और बहुत जरूरी सामाजिक सुधार लाना था। Ambedkar का दृढ़ विश्वास था कि शिक्षा भेदभाव और असमानता के चक्र को तोड़ने की कुंजी है। यही कारण है कि उन्होंने दलित बच्चों के लिए स्कूलों और शैक्षणिक संस्थानों की स्थापना के लिए खुद को समर्पित कर दिया। बॉम्बे हाई कोर्ट में वकालत के दौरान Ambedkar ने अछूत समुदाय के लिए शिक्षा और सशक्तिकरण को बढ़ावा देने की दिशा में सक्रिय रूप से काम किया। उनके शुरुआती प्रयासों में से एक Bahishkrit Hitkarini Sabha की स्थापना थी, जो एक केंद्रीय संस्था थी जो बहिष्कृत या उत्पीड़ित वर्गों के लिए शिक्षा और सामाजिक आर्थिक सुधार को आगे बढ़ाने के लिए समर्पित थी। इस संगठन के माध्यम से Ambedkar ने हाशिए पर रहने वाले समुदायों के कल्याण में सुधार करने और उस समय के प्रचलित जाति आधारित भेदभाव को चुनौती देने की कोशिश की। वंचित और पिछड़े समाज को सम्मान दिलाने वाले बी आर Ambedkar की कहानी। Hamare Baba Saheb, भाग चार समाप्त।
धन्यवाद। आप देख रहे थे godblesstvhindi। हमारे साथ जुड़ने के लिए सब्सक्राइब अवश्य करें।